And welcome to my class. मैं Ajit Singh एक बार फिर से digital education में आपका स्वागत है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं StartMenu. ठीक है, start menu. The start menu in window 10 is a blind blend of old menu found in Windows 7 and start screen in Window 8। देखिए, विंडो जो StartMenu विंडो 10 में दिया गया है वो एक मिक्सचर है विंडो 7 में, विंडो 7 और screen start screen in window 8 का। ठीक है, when you click on start button, जब आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं at the bottom of left hand, अपने बाईं तरफ स्क्रीन पर, you get two panels side by side, तो आपको दो पैनल दिखाई देते हैं साइड में। The left column display the pinned, जो लेफ्ट कॉलम है इस पर पिन्ड आइटम दिखाई देंगे जो पिन किए गए हैं, रिसेंटली एडिड जिनको रिसेंट में ऐड किया गया है, या मोस्ट यूज्ड ऐप, या जो ज़्यादातर ऐप इस्तेमाल किए जाते हैं आप कंप्यूटर स्क्रीन पे जिन ऐप को ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं। The right column display a section of live tiles, और उसी के बराबर में एक राइट कॉलम यानी कि उसके दाईं तरफ आपको एक सेक्शन दिखाई देगा पूरा का पूरा जिसमें LiveTiles होंगी दैट यू कैन कस्टमाइज, जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं एंड री रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं, दोबारा से उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ठीक है, देखें जी LiveTiles के बारे में। LiveTiles क्या होती है? Window 10 display the most popular universal app in the form of resizable live tiles in the right pane of the start window. ठीक है, देखिए विंडो 10 के अंदर ये बहुत अच्छी, बहुत अच्छा एक डेवलप किया गया फंक्शन है जिसमें आपको सारे के सारे मोस्ट पॉपुलर यूनिवर्सल ऐप देखने के लिए मिलते हैं और वो भी रिसाइजेबल, जिसको आप दोबारा से उसके साइज़ को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, जिन्हें हम LiveTiles कहते हैं। ठीक है, these tiles display latest update, in tiles के अंदर आपको लेटेस्ट अपडेट मिलेगी, सूचनाएं मिलेंगी, हाल ही की सूचनाएं मिलेंगी, जैसे कि आपको न्यूज़ के बारे में जानकारी मिलेगी, मौसम के बारे में जानकारी मिलेगी, इनकमिंग मेल्स और आने वाले mails without opening the app, बिना किसी ऐप को खोले हुए आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ LiveTiles से आपको मिलती रहती है। ठीक है, You can rearrange, resize and move these tiles according to your requirement. आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इनको रीअरेंज कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं और स्क्रीन पर जहाँ चाहें वहाँ पर मूव कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आया? आई होप कुछ हद तक क्लियर हुआ होगा। देखिए विंडो टेन के अंदर ये मोस्ट पॉपुलर इन्होंने एक इफेक्ट डाला है जहाँ पर आपको LiveTiles देखने के लिए मिलती हैं। इन LiveTiles में आपको रिसेंट इंफॉर्मेशंस मिलेंगी, अपडेट मिलते रहेंगे आने वाले मेल्स का, इनकमिंग जो मेल्स हैं, न्यूज़ के बारे में और वेदर की रिपोर्ट आपको मिलती रहती है। आपको किसी भी ऐप को खोलने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। यही इसका एक बेस्ट ऑप्शन है। चलिए पिनिंग टाइल्स टू स्टार्ट। देखिए टाइल्स को पिन करते हैं StartMenu में। स्टार्ट के अंदर टाइल्स को कैसे करना होता है उसको देखते हैं पिन। तो क्लिक ऑन स्टार्ट बटन, ठीक है, स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे, ऑल ऐप्स, उसके बाद all apps and right click the app that you want to add, और उस ऐप के ऊपर राइट क्लिक करेंगे जिसको आप ऐड करना चाहते हैं, and select the option pin to start. आपको पिन टू स्टार्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। The selected app is display in the right pane in this form of a tiles. तो आपको जो सेलेक्टेड ऐप है वो आपको टाइल्स में दिखाई देने लगेगा। ठीक है, जो भी ऐप आपने सेलेक्ट किया है वो आपको यहाँ टाइल्स में दिखाई देने लगेगा। ओके, ये होता है pinning to start, pinning tiles to start. तो एक्स्ट्रा फैक्ट में देखते हैं। एक्स्ट्रा फैक्ट में आता है action centre, display alert from your device and your app just like the notification panel your smartphone. देखिए जैसे स्मार्टफोन में नोटिफिकेशन पैनल होता है उसी तरीके से यहाँ पर एक एक्शन सेंटर होता है जो आपके डिवाइस के बारे में आपको जानकारी देता है। You can get access to various setting, आप इसकी वेरियस सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हैं बाय, जैसे कि आप स्क्रीन की ब्राइटनेस को कर सकते हैं, ब्लूटूथ को टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हैं, और भी बहुत सारे फीचर्स होते हैं। आपको इसके लिए केवल सिंपल विंडो प्रेस करनी है, विंडो के साथ में आपको ए की जो की है ना, ए ए की को प्रेस करना है और आपका एक्शन सेंटर एक्टिव हो जाता है। ठीक है, समझ में आया? चलिए यहाँ पे टिप देखते हैं। टिप में हमारे पास में क्या मिलने वाला है हमें। You can also drag the app and drop it in the tiles area to display it in the right pane of the start menu. देखिए आप किसी भी ऐप को ड्रग कर सकते हैं। ऐप को ड्रग करेंगे, जहाँ से आप ऐप को ड्रग कीजिए और उसको टाइल्स में आके छोड़ दीजिए, तो यहाँ पे आपकी टाइल्स जो होती हैं वो ड्रगिंग से भी क्रिएट की जा सकती हैं।
ब्रेन ट्विस्टर की बात करें तो press window plus tab key combination to open the task view pane which also display the thumbnails image of the open applications. देखिए विंडो, विंडो की के साथ में आप वहाँ पे टैब का बटन और दबाएंगे तो आपको टास्क व्यू पैन ओपन हो जाएगा, जिससे आपको डिस्प्ले होगा थंबनेल्स इमेज। थंबनेल्स इमेज दिखेंगे आपको, जो एप्लीकेशंस ओपन किए हुए हैं ना उनकी थंबनेल इमेज आपको दिखाई देगी। ठीक, चलिए रिसाइज कर देते हैं टाइल्स को। ResizingTiles, you can also resize the tile according to your choice. अपनी इच्छा के अनुसार आप टाइल्स को रिसाइज कर सकते हैं। Tiles are generally available in four different size. Tiles आपको चार डिफरेंट साइज में अवेलेबल है, एक small, medium, wide and large. To resize a tile follow the given step. अगर आपको टाइल्स को रिसाइज करना है तो आपको फॉलोइंग स्टेप को फॉलो करना होगा। Right click on the tiles and select the option resize. Tiles पे जाइए, राइट क्लिक कीजिए और ऑप्शन रिसाइज को सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट कीजिए अपनी चॉइस। आपको स्मॉल में रखना है, मीडियम में रखना है, वाइड में रखना है या लार्ज में रखना है, जिसमें भी रखना है उस चॉइस को आप सेलेक्ट करके टाइल्स को रिसाइज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। MovingAndgrouping. You can move a tiles to any place in the StartMenu just by dragging it. देखिए आप किसी भी टाइल्स को any place in StartMenu, StartMenu में आप कहीं पर भी ड्रग कर सकते हैं, जहां चाहें आप वहां पर उसको प्लेस कर सकते हैं। यानी अपनी इच्छा के अनुसार आप ड्रगिंग द्वारा किसी भी टाइल्स को अप डाउन लेफ्ट राइट कर सकते हैं, जहां आपकी इच्छा हो। Tiles can also be combined the group, form a group. Tiles can also be combined to form a group. Tiles को आपस में जोड़ के आप ग्रुप भी बना सकते हैं टाइल्स का। Follow the given step to create a group of tiles. चलिए इन स्टेप को आप फॉलो कीजिए टाइल्स का ग्रुप बनाने के लिए। जैसे यहाँ पे ऑफिस की फ़ाइल है तो ऑफिस की फ़ाइल्स को एक साथ इकट्ठा किया, टाइल्स तैयार कर दी। नोटपैड है, नोटपैड की फ़ाइल्स को इकट्ठा किया, टाइल्स तैयार कर दी। तो इस तरीके से बहुत सारी फाइल्स को इकट्ठा करके भी आप उनकी टाइल्स बना सकते हैं। इसके लिए देखिए आपको क्या करना है, drag a tile to the bottom of the right pane in the StartMenu. A transparent horizontal bar appears with heading name group. देखिए आप जैसे ही ड्रग करेंगे एक टाइल को to the bottom of the right pane in the StartMenu, StartMenu में आप किसी भी, जब आप ड्रग कर रहे होंगे टाइल को ठीक है, तो एक ट्रांसपेरेंट हॉरिजॉन्टल बार आपको दिखाई देगा with heading name group of the left side and two small horizontal line on the right. आपको हेडिंग में दिखाई देगा नेम ग्रुप और लेफ्ट साइड में आपको दिखाई देंगे दो छोटी horizontal lines on the right side. ठीक है, क्लिक ऑन नेम ग्रुप, आपको नेम ग्रुप पे क्लिक करके add a name, name add कर देना है। And now you can add the relevant tiles in the group, और अब आप उससे जुड़ी हुई टाइल्स को इससे ऐड कर सकते हैं। To move the whole group of tiles drag the small line to the desired place. आप स्मॉल लाइन को डिजायर्ड प्लेस पे, जहाँ पर आप ड्रग करना चाहते हैं ना टाइल्स को, डिजायर्ड प्लेस की तरह मूव कर दीजिए, पूरा का पूरा जो टाइल्स है वो उधर ही मूव हो जाएगी। ठीक है, समझ गए? I hope आपके समझ में आया होगा। देखिए यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा, जैसे ही आप ड्रग करेंगे, मान लीजिए यहाँ पे ड्रग कर रहे हैं आप किसी टाइल्स को, तो StartMenu से तो एक ट्रांसपेरेंट हॉरिजॉन्टल बार दिखाई देगा, जैसे ये दिखाई दे रहा है ट्रांसपेरेंट हॉरिजॉन्टल बार, हेडिंग दिखाई दे रही है उसमें ग्रुप, नेम ग्रुप, और left side, on the left side and two small lines दिखाई दे रही हैं आपको राइट साइड में। यहाँ पे देखिए दो स्मॉल लाइन आपको दिखाई दे रही हैं। ठीक है, तो आपको करना क्या है, सिंपल ग्रुप का नाम देना है, जो भी आप नाम देंगे, और इसके अंदर आप सारे की सारी टाइल्स को ऐड कर देंगे। और यहाँ पर आप ड्रग करके, यानी कि यहाँ पे आप पकड़ेंगे इसको, क्लिक करेंगे यहाँ पे, और इसको जहाँ चाहें आप इस स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं, वहीं पे आप इसको छोड़ दीजिए, वहीं पर ये टाइल पहुँच जाएगी, पूरा का पूरा ग्रुप टाइल्स का वहीं पे पहुँच जाएगा। ठीक है, ब्रेन ट्विस्टर देखते हैं। ब्रेन ट्विस्टर में क्या दिया है, प्रेस विंडो प्लस लेफ्ट या राइट एरो की combination to snap a window to the left और राइट साइड। ठीक है, विंडो को स्नैप करने के लिए आप इस शॉर्टकट कीज़ का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ एक्स्ट्रा फैक्ट में दिया हुआ है, power button in the start menu enables you to put your computer to sleep, shut down, restart as required. देखिए इसमें पावर बटन भी दिया गया है, जिसका इस्तेमाल आप कंप्यूटर को स्लीपिंग मोड में, शट डाउन मोड में या रीस्टार्ट करने के लिए, जैसे जो भी चाहें उसे करने के लिए आप अपनी आवश्यकता अनुसार जो चाहें वो कर सकते हैं। Turn off live tiles, live tiles को कैसे आप टर्न ऑफ करेंगे, तो window 10 allows your, allows you to desirable a live tiles so that it stop giving live updates and change. Window 10 आपको अलाउ करता है डिजायरेबल LiveTiles को, कि आप उसको अच्छे से एक कंट्रोल कर सकते हैं। Stop by giving the update, आप चाहते हैं आप उससे अपडेट लेने को बंद करना चाहते हैं या उसको चेंज करना चाहते हैं in static icons. To do so, इस सब के लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने होंगे कि आपको उससे कोई अपडेट नहीं चाहिए, आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो कोई परेशानी नहीं। आपको कहाँ जाना है, स्टार्ट बटन पे जाना है, राइट क्लिक करनी है टाइल्स के ऊपर, सी मोर ऑप्शन में जाएंगे, इसमें आएगा turn live tile off, option को सेलेक्ट कीजिए और आपकी लाइव टाइल ऑफ हो जाएगी। आपको उससे कोई भी अपडेट अब नहीं मिलने वाला। ठीक है, I hope आपके समझ में आया होगा। तो अगर आपका कोई डाउट है तो ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए tata bye bye, keep watching the video. Thank you, thank you so much.